अगर उसमें से कोई और लोग हो गए जिनको अन्य जगह मिला तो यह बंद रहेगा अन्य जगहों पर जाएंगे नमस्कार NBC24 देख रहे आप बहुँ आपके साथ अभी शेक बिधायक अवास योजना के अंतरगत बिहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार ने तमाम बिधायकों को आज बावास की चावी दिया बता ले आपको कि छट पूजा आने वाल है और उससे पहले बिधायकों को जो है परा सौगात बिहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार के साथ जो है बिहार सरकार के मंतरी भी मौजद है वहीं तमाम बिधायकों को जो है आवास का चावी दिया जा रहा है वहीं बिहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार से जब हमने बात किया है उनका क्या कुश्ट रहना है वो सुने आपको बना दिया है वो भी बिल्दिंग जो होगा वो पहले ही से अलग-अलग जिले के अलग-अलग छेत्र के लिए वो एलोटिट रहेगा विधायकों के लिए और उनको वो मिलेगा जैसे ही आवेंगे वो इसमें रहेंगे अगर उसमें से कोई और लोग हो गए जिनको अन्य जगह मिला तो यह बंद रहेगा अन्य जगहों पर जाएंगे वो किसी दूसरे को नहीं मिलेगा इसलिए जो तय रहेगा यानि जितने विधायक हैं जितने विदानफारसद हैं उन सब लोगों के लिए एक एक बिल्डिंग तय रहेगा कि जब भी जो भी होगा उस स्थान से उनहीं को मिलेगा वो जगह तो इसके लिए यह सब किया गया है अब देखिए हम तो चार हैं बराबर बात हो रही है अच्छा होगा कि और तेजी से करके इसको हो जाए तो और बड़ा परिफशिय होगी हम pouvoir फकार आपने की प्रिवस्ता की जाये शेकड़ कोई ने तो वही तह हमसे तो क्वेस्चन कर रहे थे उमने तुरत पूछा बात किया हबर गई कहा गया है तो कहा गया है कि समा किया गया है कि तमाम बिधायकों को नया आवास दिया जा रहा है, तमाम बिधायकों को नया आवास दिया जा रहा है, तमाम बिधायकों को नया आवास दिया जा रहा है, तमाम बिधायक पुराने आवास में रहते थे, और इसको देखते हुए नया आवास लगतार तयार हो रहा था, तयार ह निया तो ठीस. पटना से सहयोगी अजय के साथ अभिशेकरीफ उ आर हुआ झाल